Hello everyone, welcome to my channel. I am Paniksha Bhardwaj. तो आज के लेक्चर में हम class-9 की एसएसटी का इकोनॉमिक्स का first unit that is Money and Banking, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। ठीक है, तो क्या है Money and Banking, इसको हम अभी देखते हैं। फर्स्ट चैप्टर आपका नाम है Money and Banking. जब आप ये चैप्टर पूरा पढ़ लोगे ना, अच्छे से समझ लोगे, तब आपको पता चलेगा money as a medium of exchange क्यों है। ठीक है, मॉडर्न फॉर्म्स क्या है मनी की, एवोल्यूशन कैसे हुई मनी की, उसके बाद क-, बैंक क्या है, बैंक का क्या कंसेप्ट है, बैंक डिपॉजिट्स की टाइप क्या है, देन उसके बाद कैसे आप एक सेविंग्स बैंक अकाउंट को ओपन कर सकते हो और कैसे उसको चला सकते हो, ऑपरेट कर सकते हो, बैंक के अंदर जो लोन दिया जाता है और जो भी क्रेडिट, अ, जो भी लिमिट्स होती हैं वो क्या हैं, उसके बारे में आपको पता चलेगा। पोस्ट ऑफिस के अंदर जो भी सेविंग्स की जाती हैं उसका क्या रोल है। कभी आपने सुना होगा कि पोस्ट ऑफिस के अंदर कमेटी डाली गई है, भाई इतने पैसे आपको पे करने हैं, उसके बाद आपको 7, अ, लाख यानी कि 5 साल या 6 साल के लिए आपको जो है वो पे करना पड़ेगा और 7वें साल का जो पैसा होगा वो आपको मिलेगा। ऐसा हमने भी सुना है। ठीक है, ये सब चीज़ें जो हैं ये आपको जब आप जब तक आप पढ़ोगे नहीं ना तब तक आपको नहीं पता चलेगा। ठीक है, तो ये सब चीज़ें हैं जो हैं हम इस चैप्टर के थ्रू समझेंगे। अब क्या है money as a medium of exchange, यानी कि पैसा जो है वो माध्यम क्यों है हर एक चीज़ को लेने या देने के लिए। अब मैं आपको इन शॉर्ट यहाँ पे समझा देती हूँ जो भी इसका, अ, जो ये पैराग्राफ में लिखा हुआ है। यहाँ पे ये बोला हुआ है कि जब आप अपने इर्द गिर्द की रोज़ाना की ज़िंदगी को देखते हो तब आपको भो-, आप ये चीज़ देखते हो कि बहुत सारी ट्रांजैक्शन जो हैं, लेन देन की जो चीज़ें हैं, ठीक है, किसको जहाँ पे चीज़ों को ख़रीदना हो या फिर उसको बेचना हो, वो किसकी हेल्प की वजह से हो रहा है, पैसे की हेल्प की वजह से हो रहा है। ठीक है, अब आप बोलोगे मैम, अ, बे-, जब हम किसी से, किसी को, अ, किसी से चीज़ ले रहे हैं तो वो कैसे हम पैसे से, अब भाई आप दुकान पे जाते हो, शॉप में आपने कपड़ों की दुकान पे चले गए, वहाँ पे आप क्या करोगे कि, अ, उससे कपड़ा लेके आ जाओगे तो पैसा नहीं पे करोगे, पैसा पे करोगे तभी तो आपको वो कपड़ा देगा, आप उससे लोगे। ठीक है, तो यही बोला हुआ है कि कोई भी चीज़ को ख़रीदने के लिए या बेचने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, पैसा देना पड़ता है। ठीक है, कई बार ऐसा होता है कि जब आप कोई चीज़ को, अ, ख़रीद रहे हो, ठीक है, उसके लिए आप पैसा नहीं पे करते, उसके लिए आप उसको सर्विस प्रोवाइड कर देते हो। सर्विस प्रोवाइड करना इन द सेंस कि जैसे मैं आपको एक छोटी सी घर की एग्जांपल दे देती हूँ। घर में आपने जैसे काम किया, आपने दादी से पैसे ले लिए या पापा से पैसे ले लिए, तो आपने जब पापा से पैसे लिए तो डैट मीन्स कि आप पापा को क्या करोगे, अ, कोई चीज़ दे रहे हो, नहीं, आप अपने किसी चीज़ के लिए पापा से पैसे ले रहे हो, इन रिटर्न आप उनको कोई भी चीज़ दे सकते हो, जैसे आपने उनको किस कर दिया, हग कर दिया या कोई ऐसे मस्का लगा दिया। ठीक है, ये मैं आपको एक एग्जांपल दे रही हूँ कि भाई क-, कई बार ऐसा होता है कि आपने चीज़ तो ख़रीद ली, चीज़ तो ले ली, लेकिन उसकी जगह पे आप सर्विस प्रोवाइड कर देते हो। ठीक है, एक छोटी सी एग्जांपल दी मैंने आपको। क्या ऐसा कभी आपके दिमाग में आया है कि जितनी भी चीज़ें जो हैं हम ट्रांजेक्शन्स करते हैं वो सारे पैसे की ही फॉर्म में क्यों होती हैं? बिकॉज इसका एक सिंपल सा रीज़न है कि पर्सन्स को पैसा जो है वो मतलब पैसा जो है वो हर जगह पे ईज़िली एक्सचेंज हो जाता है, चाहे वो आप कोई भी सामान खरीदो, ऑब्जेक्ट खरीदो या कोई भी सर्विस आप प्रोवाइड करो, यानी कि किसी भी तरह की चीज़ वांट जो है, चाह जो है आपके अंदर है, वो आप पैसे के थ्रू जो है वो ले सकते हो। अब यहाँ पे ये बोला हुआ है the word money generates a lot of interest. जो मनी जो वर्ड है ना, ये बहुत सारे इंटरेस्ट को भी क्या करता है, जनरेट करता है। अगर आप आज की बिजी लाइफ को देखो तो मनी जो है उसने एक इंपॉर्टेंट रोल ऑक्यूपाई किया हुआ है लोगों की ज़िंदगी के अंदर। हमें किसी भी चीज़ को ख़रीदने के लिए, किसी भी तरह की चीज़ को ख़रीदने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, पैसा देना पड़ता है। और अपनी सेटिस्फेक्शन को पूरा करने के लिए, यानी कि हमें किसी चीज़ की ज़रूरत है, हमें उसकी हमें वो चीज़ हम उसके लिए पैसा पे करेंगे तभी तो वो चीज़ हमें मिल पाएगी, ठीक है। Similarly we need money to avail various services. इसी तरह से हमें क्या करना है, और सर्विसेज को पाने के लिए हमें पैसे की ज़रूरत पड़ती है। ट्रांसपोर्ट जैसे हो गया, अब आपको एक जगह से दूसरी जगह जाना है तो आप फ्री में तो नहीं आपको कोई लेके जाएगा। अगर आपके पास अपनी पर्सनल गाड़ी भी है तब भी आप उसके अंदर तेल डलवाओगे तभी तो एक जगह से दूसरी जगह जा पाओगे ना। पेट्रोल डलवा दिया, डीजल डलवा दिया, जब तक आप उस पर वो नहीं करोगे तब तक आप एक जगह से दूसरी जगह नहीं जा पाओगे। तो यहाँ पे भी सिंपली पैसे की ज़रूरत पड़ी। उसके बाद कम्युनिकेशन, फ़ोन पे बात करने के लिए नेट रिचार्ज, मतलब आपको रिचार्ज करवाना पड़ता है, डाटा यूज़, नेट यूज़ करने के लिए डाटा का यूज़ जब आप करते हो तो उसके लिए भी आपको रिचार्ज करवाना पड़ता है। एजुकेशन के लिए, हेल्थ के लिए, that means कि आपकी ऑल बेसिक नीड्स जो भी आप अपनी ज़िंदगी में जिन जिन चीज़ों की आपको ज़रूरत पड़ती है उन सब के लिए क्या है, पैसा जो है वो ज़रूरी है। जैसे कि अगर मैं एक ख़रीदार हूँ तो मैं अपनी किसी चीज़ को ख़रीदने के लिए या पे मनी, किसी भी चीज़ को ख़रीदने के लिए मैं क्या करूँगा, पैसों को पे करूँगा। और अपनी किसी चीज़ को बेचने के लिए भी मैं क्या करूँगा, मैंने अपनी कोई चीज़ बेची तो उसके लिए भी मुझे क्या मिलेगा, पैसा ही मिलेगा, ठीक है। ये एक्टिविटी है तो ये हम छोड़ेंगे अभी, अभी हम आगे देखते हैं। तो एज अ ह्यूमन बीइंग होने के नाते हम अपनी बेसिक नीड्स को फुलफिल करने के लिए, बेसिक नीड्स क्या है हमारी, फूड, शेल्टर और क्लॉथ्स, इनको फुलफिल करने के लिए हमें पैसे की भी ज़रूरत पड़ती है। इसके अलावा बेसिक नीड्स जो है वो हमारे और ज़्यादा चीज़ों को क्या करता है, मल्टीप्लिसिटी को, मतलब हमारी चाह को और बढ़ा देता है। जैसे अब हमारी बेसिक नीड क्या है, खाना पीना और रहना। अब हमारे पास घर है, एक कमरा है, तो हम कमरा तो है, ये हमारी बेसिक नीड है, भाई हम उस कमरे को और बढ़ाना चाहते हैं तो वो हमारी चाह को और बढ़ा देता है। और उस चाह को पूरा करने के लिए हमें किसकी ज़रूरत है, पैसे की ज़रूरत है। यहाँ पे यही बोला हुआ है। यहाँ पे एक इन्होंने क्या किया है, एक एग्जाम्पल लिया है, इन्होंने एक केस लिया है क्लॉथ्स मर्चेंट का, ठीक है, कपड़े बेचने वाले व्यापारी का। उन्होंने बोला जो कपड़े बेचने वाला व्यापारी है वो क्या कर रहा है, कपड़ा बेच रहा है और क्या कर रहा है, चावल खरीद रहा है, ठीक है। अब जो कोई भी किसी भी तरह का काम कर रहा होगा वो अपनी नीड्स को पूरा करने के लिए ही वो काम कर रहा है। अब यहाँ आगे इन्होंने बोला द क्लॉथ मर्चेंट विल, पहले वो क्या करेगा, जो कपड़े बेचने वाला मर्चेंट है, व्यापारी है, वो पहले कपड़े बेचेगा, ठीक है, फिर वो पैसा लेगा। जब उसके पास पैसा आ जाएगा तो फिर वो पैसा एक्सचेंज करेगा, देगा, ताकि वो क्या कर सके, चावल ले सके, राइस ले सके। However to obtain money, money को पाने के लिए सबसे पहले उस, उसने क्या किया, किसने, जिसने राइस बेचे, उसने क्या किया, मनी को पाने के लिए, पैसे को पाने के लिए उसने सबसे पहले राइस को राइस ग्रोइंग फार्मर को ढूंढा, ठीक है। फिर उसके बाद उसने ये देखा कि भाई उस जो जिसके पास चावल है क्या वो उस चावलों को बेचना चाहता भी है कि नहीं। तो ये सारी चीज़ें जो है ना, ये किसके बेसिस पे हो रही हैं, ये सारी चीज़ें जो है ये मनी के बेसिस पे हो रही हैं। Imagine how much more difficult it would be for the cloth merchant if he had to exchange cloth directly for rice without the use of money. आप ये चीज़ देखो कितनी मुश्किलात होगी उस क्लॉथ मर्चेंट के लिए जिसने क्या किए हैं, कपड़े दिए हैं उस इंसान को जिससे उसको चावल लेने हैं बिना किसी पैसे के ज़रूरत के, ठीक है। अब यहाँ पे ये बोला हुआ है, सबसे पहले उसने क्या किया, एक राइस ग्रोइंग फार्मर को ढूंढा। फिर उसने ये देखा कि भाई जो चावल बेचने वाला फार्मर है, किसान है, क्या उसकी मर्ज़ी है कि वो क्या करे, कपड़ों के बदले उसको चावल दे सके। अभी मैं इसको एक्सप्लेन करूँगी, आप बोलोगे मैम ये क्या बोल रही हैं, हमें कुछ समझ नहीं आ रहा है। एक्चुअल में क्या है, इस ये जो चीज़ है ना, ये चीज़ मैं आपको किस लिए समझा रही हूँ, यहाँ पे आपको एक वर्ड यूज़ किया हुआ है double coincidence of coincidence of wants. इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि दोनों पार्टीज़ जो है ना, यही पार्टीज़ कौन सी, एक जो थी राइस ग्रोइंग फार्मर वाली और दूसरी थी क्लॉथ मर्चेंट वाली, ये दोनों पार्टीज़ जो हैं ये दोनों एग्री करनी चाहिए किस चीज़ के लिए, चीज़ को ख़रीदने के लिए और चीज़ को बेचने के लिए एक दूसरे को, ठीक है। इसी प्रॉब्लम का नाम दिया गया है double coincidence of wants. Actual में अगर आप इसको इन शॉर्ट नट शेल इन मतलब बिल्कुल छोटे से समझना चाहो, what a person desires to sell is exactly what the other wishes to buy. That means के क्या है, what is double coincidence of wants, यानी कि एक इंसान उसकी मर्ज़ी क्या है, उसकी मर्ज़ी क्या है बेचने की, वो दूसरे जिस बंदे को वो बेच रहा है क्या उस बंदे की मर्ज़ी है उसको ख़रीदने की। That means कि जैसे मैंने बोला मैं कपड़ा बेचना चाहती हूँ, मेरे साथ एक और बंदा है, वो चावल, उसके पास चावल है, मुझे अब चावल चाहिए, ठीक है, मुझे अब चावल चाहिए, तो क्या जिसको मैं कपड़े बेच रही हूँ क्या वो चावल बेचने की उसकी मर्ज़ी है या नहीं, क्या वो मुझे चावल बेचेगा कि नहीं। ये है डबल कॉन्सिडेंस ऑफ वांट्स। इसमें ये होता है कि एक पर्सन जो है जिसकी उसको चाह है बेचने की, ख़रीदने की, क्या जो बेचने वाला है उसकी भी मर्ज़ी है कि वो उसको बेचे और उससे वो चीज़ ख़रीदे। इसी चीज़ को पहले समय पे बार्टर सिस्टम बोला जाता था, ठीक है। यहाँ पे बोला है ना इन्होंने बार्टर सिस्टम, यही चीज़ तो बार्टर सिस्टम के बारे में आपने बहुत बार सुना होगा। और ये बार्टर सिस्टम जो है ये मैक्सिमम टाइम हिस्ट्री में, हिस्ट्री सब्जेक्ट में यूज़ होता है। क्या है बार्टर सिस्टम? बार्टर सिस्टम का मतलब यही है चीज़ों के बदले चीज़ को देना, सिंपली इतना याद रखो, ठीक है। अब ये मत याद रखो चावल, ये तो आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाया जा रहा था। एग्जाम्पल क्या थी, डबल कॉन्सिडेंस ऑफ वांट्स क्या है, ये आपको आगे क्वेश्चन भी है। डबल कॉन्सिडेंस ऑफ वांट्स जो है ये ऐसी चीज़ है, ऐसी प्रॉब्लम है जिसमें क्या होता है, एक पर्सन जो चीज़ को बेचना चाहता है वही पर्सन जो है, मतलब जिसको वो बेच रहा है, क्या वो वाला बंदा जो है उसको ख़रीदने के लिए तैयार है या नहीं है, ठीक है, ये चीज़ है। अब मैं बार बार रिपीट नहीं करूँगी, कंफ्यूज हो जाओगे, अगर नहीं समझ आया है वीडियो को रिवाइंड करना, नॉर्मल स्पीड पे इसको सुनना, ओके।
अब बार्टर सिस्टम के बारे में बता रही थी, तो बार्टर सिस्टम जो है वो क्या होता था, इस सिस्टम के अंडर चीज़ों को दिया जाता था चीज़ों के बदले। सिंपली इतनी याद, इतना याद रखना। पहले समय पे पैसा नहीं था, मनी नहीं थी, तो लोग क्या करते थे, गुड्स और सर्विसेज के बदले सर्विसेज और गुड्स को इन रिटर्न करते थे। जैसे मैंने आपके, जैसे मैं आपको पढ़ा रही हूँ तो इन रिटर्न आप भी मुझे कोई चीज़ दे दोगे, ठीक है। अ, मतलब मैंने आपको ट्यूशन दी, आपने मुझे इन रिटर्न कुछ दे दिया जिसकी मुझे नीड थी। अब आप जैसे मतलब मैं एक दूध वाली के पास गई, ठीक है, मेरे पास क्या थे, चावल थे, मैंने क्या किया, उससे दूध लिया, फिर उसको भी क्या चावलों की ज़रूरत थी कि नहीं, अगर उसको चावलों की ज़रूरत थी तो मैं उसको चावल दूंगी और वो मुझे दूध दे देगी, अगर उसको चावलों की ज़रूरत नहीं है तो फिर वो मेरे साथ किसी भी तरह का एक्सचेंज जो है वो नहीं करेगी। ये था money as a medium of exchange. आगे जो बोला हुआ है, ये जो मेन प्रॉब्लम थी ना, जो डबल कॉन्सिडेंस ऑफ वांट के अंदर फेस करनी पड़ रही थी, ये इसमें क्या होता है, पर्सन्स को ढूंढना पड़ता है, मतलब वही चीज़ आ गई ना कि जिस चीज़ की मुझे ज़रूरत है क्या अगले वाले को भी उस चीज़ की ज़रूरत है जो चीज़ मैं बेचने जा रही हूँ। अगर ऐसा होगा तो फिर वहाँ पे बार्टर सिस्टम जो है वो लागू काम करेगा, लेकिन अगर वहाँ ऐसा नहीं है तो फिर मुझे फिर से उस बंदे की तलाश करनी पड़ेगी जहाँ पे आ, मतलब दोनों जो है वो एग्री करें। ओके, इसी चीज़ को रिजॉल्व करने के लिए एक चीज़ बनाई गई, दैट इज़ मनी. मनी को मीडियम ऑफ एक्सचेंज बनाया गया बिकॉज हर एक चीज़ को ख़रीदने के लिए, बेचने के लिए पैसा जो है वो क्या है, नेसेसरी है। पैसा जो है एक ऐसी चीज़ बना दी गई जिससे क्या है, अगर ना चाह कर भी वो क्या करेगा, उस चीज़ को ले ही लेगा, ठीक है। अब ऐसा नहीं है कि मैं कपड़े बेचने जाऊंगी वो मुझे चावल देगा ही देगा, ऐसा नहीं है। अगर मैं अब चावल लेने जा रही हूँ तो मैं उसको पैसा दूंगी, वो मुझे चावल दे देगा। अगर मैं कपड़े लेके उस चावल वाले के पास जाती तो क्या पता वो चावल वाला वो मुझसे कपड़े नहीं लेता, तो फिर मुझे चावल नहीं मिलते ना। इसीलिए मनी को as a medium of exchange बनाया गया, जिससे हर एक लोग अपनी हर एक तरह की नेसेसिटी को, ज़रूरत को क्या कर सके, पूरा कर सके। आई होप यहाँ पे आपको ये क्लियर हुआ होगा। तो इन्हीं चीज़ में यहाँ पे ये सब चीज़ें बताई गई हैं। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ बताया हुआ है, डिड यू नो दैट, क्या आप जानते हो मनी जो टर्म है वो डिराइव की गई थी लेटिन वर्ड मोनिटा से, ठीक है। और अब आपका यहाँ पे होम टास्क रहेगा, मोनिटा का मतलब क्या है, आप मुझे मोनिटा का मीनिंग बताएंगे, what does moneta means. Okay, आप मुझे कमेंट सेक्शन में जो है वो नीचे बताइए, नहीं पता होगा तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगी, लेकिन आप पहले खुद से ट्राई करिए व्हाट इज़ मोनिटा। अब यहाँ तक आपको क्लियर हुआ, यही मैंने आपको पूरा इसमें यही बता दिया गया, बताया है कि बार्टर सिस्टम क्या था और ये डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स में क्या था, ठीक है। इन्हीं चीज़ से बाहर निकलने के लिए, इन्हीं चीज़ से, इन्हीं प्रॉब्लम्स को, इन्हीं प्रॉब्लम्स के सोल्यूशन के लिए मनी जो था वो उसको मीडियम ऑफ एक्सचेंज बनाया गया और उसको एक्सेप्ट किया गया। नेक्स्ट आ जाता है आपका।
एवोल्यूशन ऑफ मनी, एवोल्यूशन का मतलब क्या हुआ? एवोल्यूशन का मतलब हुआ डेवलपमेंट, ठीक है। क्या डेवलपमेंट जो थी पैसों को लेके, मनी को लेके, वो डिफरेंट डिफरेंट स्टेजेस में जो थी वो चेंज होती रही, पास होती रही, time to time, place to place and circumstances के देख के, ठीक है। जैसे जैसे इकोनॉमिक सिविलाइजेशन के अंदर प्रोग्रेस होती गई वैसे वैसे मनी की जो डेवलपमेंट थी वो भी होती गई। और वो स्टेजेस क्या थी अभी हम देखते हैं। जैसे फर्स्ट स्टेज आ जाती है एनिमल मनी। अब आप बोलोगे एनिमल मनी हमने तो कभी सुना ही नहीं, तो यहाँ पे क्या है, प्रिमिटिव एज में, प्रिमिटिव यानी कि पुराने समय में हंटिंग स्टेज एनिमल्स को क्या किया जाता था, as a medium of common medium of exchange use किया जाता था। जैसे अब पैसा यूज़ किया जाता है, उस समय पे जो भी मतलब जानवरों की क्या की जाती थी, हंटिंग की जाती थी, शिकार किया जाता था, उसी मतलब जानवर को बेचकर वो कोई चीज़ भी खरीद लेते थे। जैसे कि हिस्टोरिकल रिकॉर्ड्स जो थे हमारे पास अवेलेबल थे, उसमें cattle occupied a place of pride. Cattle जो थी वो एक प्राइड का, एक गरूर का क्या थी, जगह जो है वो हासिल करती है। अभी भी कुछ समय आ, मतलब कुछ जगहों में जैसे अफ्रीका की कुछ ट्राइब्स हैं और एशिया के कुछ पार्ट्स में कैटल को बहुत ही प्रीशियस एसेट माना जाता है बार्टर सिस्टम के बार्टर सिस्टम में हेल्प करने के लिए। बार्टर सिस्टम मैंने अभी आपको बताया कि क्या होता है। बार्टर सिस्टम मीन्स ऐसा सिस्टम जिसमें क्या है, चीज़ों के बदले चीज़ें, सर्विसेज के बदले सर्विसेज जो है वो प्रोवाइड की जाती है। यहाँ पे एसेट बोला, एसेट मीन्स संपत्ति, प्रॉपर्टी, ठीक है। तो काउ को एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी जो है वो एज अ ट्रीट किया जाता है बार्टर सिस्टम के अंदर या बार्टर एक्सचेंज के अंदर। ओके, एनिमल मनी का यूज़ होता था प्रिमिटिव हंटिंग में, क्या होता था, एनिमल्स का यूज़ किया जाता था as a medium of exchange, ठीक है। वो कुछ भी हो सकता है, जैसे कौ हो गया, ऑक्स हो गया, बुल हो गया, कोई भी एनिमल हो जो है वो हो सकता था। अब नेक्स्ट आ जाता है हमारे पास कोमोडिटी मनी। कोमोडिटी का मतलब होता है ऑब्जेक्ट, वस्तु, ठीक है, कोई भी चीज़ के बदले चीज़। कुछ कम्युनिटीज़ के अंदर कमोडिटी मनी जो थी वो यूज़ की जाती थी, ठीक है। नंबर ऑफ कमोडिटीज़ जो थी, जैसे चीज़ें जो थी, एक्सेस टू यॉन, कुल्हाड़ी से लेके धागे तक क्या किया जाता था, एज अ मनी यूज़ किया जाता था, ठीक है। जो पार्टिकुलर कमोडिटी जो यूज़ की जाती थी as a money depended on various factors like, यानी कि ये जैसे कि कहीं कुल्हाड़ी हो गया, कहीं पे धागा हो गया, कहीं पे लकड़ी होगी, कहीं पे पत्ते हो गए, कहीं पे फूल हो गया, कहीं पे राइस हो गया, यानी कि हर एक चीज़ की अलग-अलग लोकेलिटी पे अलग-अलग फैक्टर्स में उनकी ज़रूरत जो थी वो होती थी। जैसे डिफरेंट कम्युनिटीज़ होगी, क्लाइमेटिक इन्वायरमेंट हो गया, रीजन का culture, economic standard of society क्या था, यानी कि डिफरेंट डिफरेंट पीपल जो थे ना, डिफरेंट डिफरेंट तरीके से क्या करते थे, इन कमोडिटीज़ को यूज़ करते थे as a medium of exchange. जैसे अफ्रीकन पीपल जो थे आइवरी और टाइगर जॉज का यूज़ करते थे as money. What is ivory and what is tiger jaws? Jaws तो हो गया उसका चीता का जबड़ा, आइवरी क्या होता है? तो जो हाथी का दांत होता है ना, ठीक है, अफ्रीकन पीपल जो हैं वो क्या करते थे, चीते के जबड़े को और हाथी के दांत को एज अ मनी यूज़ करते थे। प्रीशियस स्टोन्स हो गए, ठीक है, राइस हो गया, टी होगी, तंबाकू हो गया, इनका डिफरेंट डिफरेंट यूज़ किया जाता था ह्यूमन सिविलाइजेशन में पहले समय पे, ठीक है। यानी कि जिस फैक्टर में जिस चीज़ की ज़रूरत होती थी उस चीज़ में उस जगह पे जो है वो कमोडिटी का यूज़ किया जाता था। जैसे अफ्रीकन पीपल्स का मैंने आपको बताया कि वो हाथी के दांत और जबड़े का, चीते के जबड़े का यूज़ करते थे एज अ मनी, किसी भी चीज़ को ख़रीदने के लिए या बेचने के लिए। देन आ जाता है मेटालिक मनी। तो आपने जब मुगल्स के बारे में पढ़ा होगा तो आपने पढ़ा होगा कि उन्होंने मेटल्स के कॉइन्स वगैरह जो थे वो यूज़ करना शुरू किए थे। तो जो डिस्कवरी हुई थी गोल्ड की, सिल्वर की, कॉपर की, ब्रॉन्ज की, इसने क्या किया, कमोडिटी मनी को रिप्लेस कर दिया और ये खुद सामने आया as a medium of exchange, ठीक है। अब आप गोल्ड, सिल्वर, कॉपर ऐसे तो नहीं बोलोगे, इसीलिए इसको एक कंबाइंड नाम दिया गया मेटालिक मनी, ठीक है। तो यही बोला हुआ है कि मेटालिक मनी जब आया तो इसने क्या किया, इसने कमोडिटी मनी को रिप्लेस कर दिया। जब कमोडिटी मनी रिप्लेस होगी तो उसकी जगह किसने ले ली, मेटालिक मनी ने, और मेटालिक मनी जो था उसका यूज़ होने लगा as a medium of exchange. किसी भी चीज़ को ख़रीदने के लिए, बेचने के लिए या लेने के लिए उसका किसका यूज़ किया जाने लगा, मेटालिक मनी का। सो, ये जो मेटल्स जो यूज़ होने लगे ना एज अ मनी, इसकी वजह से क्या हुआ, कुछ समय बाद ये इंडिया के अंदर कॉइनेज सिस्टम जो था इसने डेवलप कर दिया। किसने, मेटालिक मनी की वजह से इंडिया के अंदर कॉइनेज सिस्टम जो था इसकी डेवलपमेंट हुई। Minting of coins removed imperfection imperfection of the metallic money in size, shape and weight. क्या हुआ, मिंटिंग की गई कॉइन्स की, यानी कि उनको क्या किया गया, मिंटिंग का मतलब हो गया फिगर आउट करना, यानी कि जो कॉइन्स पहले ऐसे ही होते थे ना उनकी कोई शेप होती थी, ना उनका कोई वेट होता था, ना ही उनका कोई साइज़ होता था, तो उनको फिगर आउट किया गया, ठीक है, उनके उनके बीच से इम्परफेक्शन को निकाला गया और उन मेटालिक मनी को उनकी साइज, शेप और वेट को क्या किया गया, ठीक किया गया। फिर उसके बाद क्या आता है, पेपर करेंसी, ठीक है। ये आपको फिगर्स भी दी गई हुई हैं, ये आप देख लीजिएगा। पेपर मनी ये है, मेटालिक मनी ये है, उसके बाद कमोडिटी मनी ये है, एनिमल मनी यहाँ पे नहीं है तो वो मैंने आपको बता दिया था। काओ, ठीक है, उसका यूज़ किया जाता था, कैटल्स यानी कि पशुओं का, सबसे ज़्यादा काओ थी उसमें। तो पेपर मनी में क्या है, सेवनटीन और एटीन सेंचुरी के दौरान पेपर करेंसी जो थी वो एक मॉडर्न फॉर्म ऑफ मनी के रूप में जो थी वो इमर्ज हुई। ये बहुत ईजी थी कि हर जगह इसको लिया जा सकता था और ये कन्वर्टिबल भी थी। अब क्या है, आगे देखिए, नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है मॉडर्न फॉर्म्स ऑफ मनी। हमारे पास नए तरीके की जो मनी है वो किस फॉर्म में है। Having discussed the concept of money as a medium of exchange, let us understand the modern concept of money as we know it today. जैसे हमने अभी मनी के कंसेप्ट को डिस्कस किया कि money as a medium of exchange किस तरह से काम कर रही थी, ठीक है, हमने इसके बारे में समझा। अब हमें ये समझना है कि मॉडर्न फॉर्म जो है या मॉडर्न कंसेप्ट जो है मनी का, जो कि आज हम यूज़ कर रहे हैं, उसके बारे में हमें क्या करना है, जानना है। Before the introduction of coins a variety of, यानी कि सिक्कों की इंट्रोडक्शन से पहले वैरायटी ऑफ ऑब्जेक्ट्स जो थे उनका यूज़ किया जा रहा था एज मनी। जैसे मैंने आपको अभी बताया, एनिमल मनी हो गया, कमोडिटी मनी हो गया, मनी हो गया, मेटालिक मनी हो गया, ठीक है।
नेक्स्ट क्या है, एंशिएंट इंडियंस, जो पुराने इंडियंस थे वो क्या करते थे, यूज़ करते थे ग्रेन और कैटल का एज अ मनी, ठीक है, अनाज का और पशुओं का यूज़ करते थे मनी के लिए। Thereafter came the use of metallic coins. उसके बाद क्या हुआ, मेटालिक कॉइन्स का यूज़ होने लगा as a money, as a medium of exchange, ठीक है, जैसे गोल्ड हो गया, सिल्वर हो गया, कॉपर हो गया। और यही चीज़ जो थी आगे कंटिन्यू हुई और जिसने क्या किया, पेपर करेंसी को एक जन्म दिया। जो मॉडर्न फॉर्म्स हैं मनी की, उसमें आ जाता है करेंसी, ठीक है, डिमांड डिपॉजिट्स, प्लास्टिक मनी जिसमें debit cards and credit card जो है वो आते हैं। ये हम एक एक करके अभी पढ़ेंगे। करेंसी क्या है, ठीक है, अभी हम देखेंगे व्हाट इज़ करेंसी. तो करेंसी क्या है, करेंसी यानी कि मुद्रा, मनी, पैसा, ठीक है। How does money look like, पैसा कैसे दिखता है। What is the form of money, money की क्या फॉर्म है। बहुत सारे सालों पहले मनी जो था उसकी फॉर्म को चेंज कर दिया गया है, मतलब जैसे जैसे साल बदलते गए मनी की फॉर्म जो थी वो भी चेंज होती गई। जैसे कि आपने पढ़ा होगा इन हिस्ट्री, आपने हिस्ट्री में पढ़ा होगा कि राजाओं के, जब राजा का रूल चलता था तो पीपल जो थे वो ट्रेड करते थे gold coins, silver coins, copper coins, bronze coins का यूज़ करके। उससे पहले एंशिएंट डेज में क्या हुआ, कुछ जगहों पे पीपल जो थे वो मनी को किस तरह से यूज़ करते थे, मतलब कैसे मनी का यूज़ होता था, कैटल या सॉल्ट की फॉर्म में। पेपर मनी जो थी, जो पेपर मनी थी अब जो अभी एट अ टाइम चल रही है, अभी कॉइन जो है वो भी चल रहे हैं, लेकिन पेपर मनी को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जा रही है। क्यों दी जा रही है वो मैं आपको अभी आगे बताऊंगी। तो पेपर मनी जो अभी प्रेजेंट टाइम पे है उसने एक इंपॉर्टेंट प्लेस जो है वो हमारे monetary system of all countries के अंदर ऑक्यूपाई की हुई है। मॉनेटरी सिस्टम यानी कि धन संबंधी रिलेटेड, ठीक है, मनी रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं उसके अंदर सभी कंट्रीज़ के अंदर उसने एक इंपॉर्टेंट प्लेस जो है वो क्या की हुई है, ऑक्यूपाई की हुई है। The paper money is use to refer to the government notes. Paper money को गवर्नमेंट नोट्स भी बोला जाता है। That is note issued by the central bank of a country, यानी कि वो नोट जिसको कंट्री के सेंट्रल बैंक ने क्या किया है, इशू किया है। क्या आप इस चीज़ से कभी हैरान हुए हो कि पेपर नोट जो हैं वो as a medium of exchange क्यों एक्सेप्ट किए गए हैं? बिकॉज इन जो नोट्स हैं या ये जो मीडियम ऑफ एक्सचेंज है इसको हमारी गवर्नमेंट ने क्या किया है, ऑथोराइज किया है। दैट्स वाई इसको एक्सेप्ट किया गया है as a medium of exchange. Okay, India के अंदर करेंसी नोट्स और कॉइन जो हैं उनको कौन इशू करता है, उनको इशू करता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। ये चीज़ याद रखना इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। इंडिया के अंदर करेंसी नोट्स और कॉइन्स को इशू कौन करता है, आरबीआई, जिसको आप बोलते हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है, गवर्नमेंट के बिहाफ पे। नो पर्सन और कोई भी ऑर्गेनाइजेशन जो है वो क्या इशू नहीं कर सकती करेंसी को, ठीक है, सिवाय रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के। और कोई भी पर्सन या कोई भी आदमी या कोई भी ऑर्गेनाइजेशन जो है उसके पास ये परमिशन नहीं है कि वो किसी भी तरह के नोट्स को या करेंसी को क्या करे, ऑथराइज कर सके या बना सके।
ना ही किसी पर्सन के पास ये आ, मतलब परमिशन है कि वो क्या कर सके, लीगली रिफ्यूज़ कर सके payment in India in rupee. That means कि इंडिया के अंदर कोई भी ऐसा इंसान नहीं है जो मना करे कि भाई मैं ये चीज़ तुम्हें नहीं दूंगा पैसों के बदले, ठीक है, ऐसा कोई भी इंसान नहीं है। अगर वो ऐसा करता है तो उसके अगेंस्ट जो है वो एक्शन लिया जा सकता है। देन उसके बाद बोला है remember that currency notes and coins of India are valid only in India and not in other countries. क्या आपको ये चीज़ याद है या आपने कभी आपको ये चीज़ के बारे में पता है कि जो करेंसी नोट्स और कॉइन्स हैं इंडिया के वो दूसरी कंट्रीज़ में जो है वो वैलिड नहीं होते हैं और बाहर की कंट्रीज़ के अंदर जो भी पैसा है या रुपी दिनार जो भी वहाँ पे यूज़ किया जाता है वो यहाँ पे नहीं जो है वो मतलब लागू होता है, वैलिड होता है, ठीक है। वो क्यों? अगर क्या है, अगर आप दूसरी कंट्रीज़ में जाते हो तो आपको इंडियन करेंसी को दूसरी उस जिस कंट्री में आप घूमने जा रहे हो उस करेंसी के साथ आपको एक्सचेंज करनी पड़ती है, तभी आप वहाँ पे जाके अपने पैसों को यूज़ कर सकते हो। लेकिन अगर आप यहाँ से इंडियन रुपीज़ लेके अमेरिका चले जाते हो तो आप वहाँ पे कोई भी तरह की शॉपिंग, कोई भी तरह का रहन सहन, यानी कि आप एक रुपया भी वहाँ पे नहीं खर्च कर पाओगे अगर आप क्या करते हो इंडिया से इंडिया का पैसा अमेरिका में यूज़ करते हो। हाँ, अगर आप इंडिया का पैसा दिल्ली एयरपोर्ट में या कहीं पर भी जहाँ पर भी ये पैसे की एक्सचेंज होता है, ठीक है, करेंसीज़ को एक्सचेंज किया जाता है, अगर आप वो करवा लेते हो तो आप कहीं पे भी किसी भी कंट्री में जाओगे तो वहाँ पे आप उसी कंट्री के करेंसी को यूज़ कर पाओगे जो कि आपने एयरपोर्ट पे एक्सचेंज की होगी, ठीक है, जहाँ या जहाँ पे भी एक्सचेंज की जाती है। फॉर इंस्टेंस यहाँ पे एक एग्जांपल आपको बताई कि अगर आप यूएसए विजिट करते हो, यानी कि आप अगर आप अमेरिका जाते हो तो आपको इंडियन रुपी को डॉलर अमेरिकन करेंसी में एक्सचेंज करना पड़ेगा, ठीक है, जिसका सिंबल है यहाँ पे डॉलर बनाया हुआ है, ठीक है। जैसे आपका इंडिया का सिंबल क्या है, ये यही है ना, और वहाँ का क्या है, अमेरिका का डॉलर, ये डॉलर, ठीक है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, इंडियन रुपी को डॉलर अमेरिकन करेंसी के साथ एक्सचेंज करवाना पड़ेगा। जो European currency is called euro having symbol E. यहाँ पे आपको बताया है कि जो यूरोप की करेंसी है उसको यूरो बोला जाता है और वहाँ का सिंबल, यूरो का सिंबल क्या है, ये, ओके, ई की तरह ही है, not perfectly E but like that E, okay. I hope आपको मैं यहाँ तक समझाने में आज समर्थ रही हूँ, ठीक है, आज समर्थ नहीं यानी कि ठीक आपको अच्छे से समझ आया है। अब क्या है, डिपॉजिट्स विद बैंक। बैंक्स के साथ किस किस तरह से आप डिपॉजिट कर सकते हो, जमा करवा सकते हो। कई बार क्या होता है, sometimes we need, when we need only certain amount of money for our day to day needs, we need to keep our extra cash at a safe place. कई बार अब ऐसा है आपके पास अगर एक लाख है तो आप एक लाख पूरा का पूरा तो नहीं यूज़ करोगे, आपको क्या करना है, अपनी रोज़गार की ज़रूरत को पूरा करने के लिए आप कुछ पैसा जो है वो अपने पास रख लेते हो, लेकिन जो बाकी का बचा है उसको आपको कहीं ना कहीं पे किसी सेफ़ प्लेस पे रखना पड़ता है, कहीं ना कहीं in the sense safe place, ठीक है। इसका ये मतलब है कि आप अपनी कंट्री, अपनी करेंसी को क्या कर रहे हो, होल्ड कर रहे हो, यानी कि कहीं दूसरी जगह पे रख रहे हो।
और उस होल्ड मनी को लोग क्या बोलते हैं, किस फॉर्म में जो है वो डिपॉजिट करते हैं, बैंक्स में डिपॉजिट कर देते हैं, ठीक है। अब आप अपना पैसा किसी को तो दोगे नहीं, तो वो क्या करते हो, वो पैसा आप बैंक को मतलब दे देते हो, सो that कि आपको जब मन करेगा आप उस पैसे को बाहर निकाल सकते हो और उस पैसे का यूज़ कर सकते हो, ठीक है। उसी को बोला जाता है डिपॉजिट्स विद बैंक। अब बैंक एक ऐसा इंस्टीट्यूशन है जो कि किसके साथ डील करता है, पैसों के साथ डील करता है, ये तो सबको पता है। इन सिंपल वर्ड्स, अगर आप आसान शब्दों में समझना चाहो तो bank means an institution which receives funds from the public and give loan to those who need them. अगर आप सिंपल भाषा में समझना चाहो तो बैंक एक ऐसा इंस्टीट्यूशन है जो क्या करता है, लोगों से फंड्स को रिसीव करता है और वो उन लोगों को एज अ लोन देता है जिनको उन पैसों की ज़रूरत होती है। ऐसा नहीं है कि वो लोन जब वो गरीब लोगों को या ज़रूरतमंद लोगों को दे देते हैं, आपका पैसा जो है वो ज़रूरतमंद लोगों को दे देते हैं, तो जब आप अपना पैसा निकलवाने जाओगे तो आपको नहीं मिलेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। बल्कि आपको आपका पैसा जो है वो मिल जाएगा, because वो एज अ सेफ प्लेस पे रखा गया है। लेकिन बैंक जो है वो किस तरह से काम करती है, वो क्या करती है, आपका पैसा तो लेके आपसे, आपके नज़रों में वो आपका पैसा सेफ है, लेकिन वो पैसा आगे काम पे जाता है। वो काम क्या है कि वो ज़रूरतमंद लोगों को एज अ लोन दे दिया जाता है। ओके, नेक्स्ट क्या है, जो इम्पोर्टेंट फंक्शन है बैंक का वो ये है कि जो पब्लिक की सेविंग्स है उनको कलेक्ट करना। Okay, the bank does so by accepting deposit from its customer. जो बैंक है वो क्या करता है, अपने कस्टमर से डिपॉजिट्स को क्या करता है, एक्सेप्ट करता है, और वो डिपॉजिट जो है वो बैंक्स की क्या है, लाइफ लाइन है। People deposit their extra money in the bank by opening a bank account in their name. Bank accept deposits from the public and also pay some interest on the deposits. क्या है, पीपल जो है वो अपनी एक्स्ट्रा मनी जो है वो बैंक में डिपॉजिट करवा देते हैं, जमा करवा देते हैं। कैसे जमा करवाएंगे, अपना बैंक अकाउंट वहाँ पे खुलवा कर, एक बैंक में अपना बैंक अकाउंट खुलवा कर, अपने नाम पे अपना बैंक अकाउंट खुलवा कर वो अपनी एक्स्ट्रा मनी को डिपॉजिट करवा सकते हैं। और बैंक जो है वो उसके पब, उस पब्लिक के पैसे को एक्सेप्ट करता है और कुछ समय बाद उसके ऊपर डिपॉजिट, उस डिपॉजिट्स के ऊपर इंटरेस्ट भी क्या करता है, पे करता है। I hope यहाँ तक क्लियर हुआ होगा आपको। In this manner people feel their money safe and also earn them some extra amount called interest. और इस तरीके से लोग क्या करते हैं, अपने पैसे को सेफ मतलब बचा कर रखते हैं, सुरक्षित रखते हैं, और वो उन पैसों से कुछ एक्स्ट्रा अमाउंट भी क्या करते हैं, अर्न करते हैं, कमाते हैं, जिसको क्या बोला जाता है, इंटरेस्ट। I hope यहाँ तक आपको क्लियर हुआ होगा। अब यहाँ पे आपको टाइप्स बताई हुई हैं किसकी, डिपॉजिट्स की, और उनकी डिस्क्रिप्शन दी हुई है कि यानी कि किस किस तरह से आप जो है बैंक में अपना पैसा जमा करवा सकते हो। फर्स्ट वन जो है वो है आपका सेविंग अकाउंट। तो सेविंग अकाउंट से क्या होता है, ये एक सिंपलेस्ट फॉर्म है बैंक अकाउंट की जो कि एक इंडिविजुअल के द्वारा क्या किया जाता है, ओपन किया जाता है। यानी कि कोई भी इंडिविजुअल जो है वो अपना बैंक अकाउंट जो है वो खुलवा सकता है इन सेविंग अकाउंट। सेकंड आ जाता है हमारे पास करंट अकाउंट।
नेक्स्ट इसका सॉरी सेविंग अकाउंट का एक पॉइंट रह गया है, interest is given to the depositor. अब क्या है, एक इंडिविजुअल ने जब अपना बैंक अकाउंट खुलवाया, बैंक अकाउंट खुलवाने के बाद उसने अपना सेविंग अकाउंट खुलवा कर वहाँ पे पैसा जमा करवाया, उस पैसे के ऊपर उसको क्या मिलेगा, इंटरेस्ट मिलेगा डिपॉजिटर को, ठीक है। डिपॉजिटर हो गया वो जिसने अपना पैसा डिपॉजिट करवाया है। नेक्स्ट आ जाता है current account. What is current account? Generally maintained by businessman, traders and firms, ठीक है। यानी कि करंट अकाउंट जो है ये कौन लोग खोलते हैं, जो कि बड़े-बड़े बिजनेसमैन होते हैं, ट्रेडर्स होते हैं, व्यापारी होते हैं और जिनकी बहुत बड़ी-बड़ी फैक्ट्रीज होती हैं, फर्म्स होती हैं, ठीक है। इनको क्या होता है, no interest is given to the depositor. इसमें डिपॉजिटर्स को यानी कि जिसने पैसा जमा करवाया है वो बिजनेसमैन भी हो सकता है, ट्रेडर्स भी हो सकता है, फर्म्स भी हो सकती हैं, बड़ी-बड़ी फैक्ट्रीज भी हो सकती हैं, इनको किसी भी तरह का इंटरेस्ट जो है, मुनाफा जो है वो नहीं दिया जाता। Then उसके बाद आता है recurring deposits. What is recurring deposits? Money in these accounts is deposit in monthly instalment for fixed period. अब यहाँ पे क्या है, इन अकाउंट्स में क्या होता है, पैसा जो है वो मंथली इंस्टॉलमेंट में डिपॉजिट किया जाता है एक फिक्स पीरियड के लिए। जैसे आप बोलते हो ना आपने बॉन्ड करवा लिया, पॉलिसी फिक्स, जैसे आप बोलते हो आपने एक फिक्स्ड डिपॉ-, फिक्स्ड डिपॉजिट तो एक अलग सी चीज़ होती है, लेकिन इसमें आपको फिक्स्ड डिपॉजिट में आपको आई थिंक थ्री मंथ्स या फोर मंथ्स के बाद, कुछ कुछ टाइम पीरियड के बाद आपको पे करना पड़ता है। लेकिन यहाँ पे रिक्यूरिंग डिपॉजिट्स में आपको मनी जो है आपको क्या करना पड़ता है, मंथली मंथली आपको इंस्टॉलमेंट में डिपॉजिट करवानी पड़ती है, और ठीक है, एक फिक्स पीरियड, एक मतलब टाइम पीरियड होता है, यानी कि दो साल भी हो सकता है, चार साल भी हो सकता है, तीन साल भी हो सकता है। तो इस टाइम पीरियड के लिए आपको हर मंथ में इंस्टॉलमेंट जो है वो पे करनी पड़ती है। फिर आपका आ जाता है रिक्यूरिंग, सॉरी फिक्स डिपॉजिट्स। तो इन फिक्स डिपॉजिट्स में क्या होता है, deposit in fixed account are time deposits. ये भी टाइम डिपॉजिट्स होती हैं, इसमें भी आपको टाइम टू टाइम डिपॉजिट करना पड़ता है। और these accounts give highest rate of interest to the deposits. ये क्या होते हैं, जिसको आप एफ डीज़ बोलते हो, एफ डीज़ करवाई होंगी, मैक्सिमम बच्चों को पता भी होगा क्योंकि उनके पेरेंट्स ने करवाई होंगी। कई बच्चों के नाम पे भी एफ डीज़ करवा दी जाती हैं जब वो बच्चे छोटे होते हैं, ठीक है, सो that कि जब वो बड़े हों उनकी स्टडीज़ को लेके कोई भी तरह की प्रॉब्लम जो है वो ना फेस करनी पड़े, ठीक है। तो ये क्या होती हैं एफ डीज़ जो हैं, ये क्या इनके ऊपर बहुत ज़्यादा हाईएस्ट रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो डिपॉजिटर को मिलता है। मैक्सिमम जो है वो इसी फिक्स डिपॉजिट को ज़्यादा प्रेफरेंस देते हैं। अब क्या है, ये था हमारे पास टाइप्स ऑफ डिपॉजिट्स और उनकी डिस्क्रिप्शन। यही बताया हुआ है कि कमर्शियल बैंक के साथ कौन-कौन सी तरह के डिपॉजिट जो है वो हम करवा सकते हैं। अब हमारे पास आता है प्लास्टिक मनी। ये हमारे पास new forms of, modern forms of currency है। प्लास्टिक मनी में आपको मैंने बताया था हम क्या पढ़ेंगे कि डेबिट कार्ड्स क्या है, क्रेडिट कार्ड्स क्या है। तो हर एक कंट्री का अपनी एक प्रिंटेड करेंसी होती है, चाहे वो पेपर मनी हो, ठीक है। However paper money can easily be spoiled and has no durability. यहाँ पे ये बोला हुआ है कि हर एक कंट्री की अपनी एक प्रिंटेड करेंसी होती है, क्योंकि पेपर मनी जो है उसको ईजिली मतलब ख़राब किया जा सकता है और उसकी कोई भी तरह की ड्यूरेबिलिटी नहीं होती। यानी कि अगर आप पानी में रखोगे अगर तो वो मिल गया तो ठीक है, जल्दी मिल गया तो बच जाएगा पास मतलब नोट, अगर नहीं मिला तो वो फट जाता है, ठीक है, जल गया तो क्या आप कुछ कर सकते नहीं कर सकते। इसलिए प्लास्टिक जो प्रिंटेड करेंसी या फिर प्लास्टिक मनी जो है इसका भी मैक्सिमम टाइम यूज़ किया जाता है, जिसको क्रेडिट कार्ड या फिर डेबिट कार्ड बोला जाता है। Therefore the use of plastic money has started and found worldwide acceptance. अब क्या है, इसीलिए पेपर मनी की ड्यूरेबिलिटी ना होने के कारण प्लास्टिक मनी का यूज़ किया गया और इसको पूरे वर्ल्ड में एक्सेप्टेंस भी मिली। Plastic refers to the hard plastic cards which we use every day in place of actual bank notes. अब यहाँ पे क्या बोल रहा है कि प्लास्टिक जो रेफर है, यहाँ पे प्लास्टिक का मतलब क्या है, वो हार्ड प्लास्टिक कार्ड जिनको हम हर एक दिन जो है हर एक जगह पे यूज़ करते हैं इंस्टेड ऑफ बैंक नोट, ठीक है। पैसा यानी कि आपने शॉपिंग की होगी, बहुत सारे बच्चों को पता है जिनको आप बोलते हो एटीएम कार्ड, ठीक है, उनको एटीएम कार्ड नहीं बोला जाता है, उनको प्लास्टिक मनी ही बोला जाता है, जिसमें वो आपके क्रेडिट कार्ड होते हैं या फिर वो डेबिट कार्ड होते हैं। वो क्या होते हैं वो मैं अभी आपको बताऊंगी। They can come in many different forms such as cash cards, credit card, debit cards, prepaid cash uh, cash cards and store cards. ठीक है, ये डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स है किसकी, प्लास्टिक मनी की। अब डेबिट कार्ड क्या है वो हम देखेंगे। A debit card also known as a bank card is a plastic card that provides the card holder electronic access to his or her bank account. That means कि डेबिट कार्ड जो है इसको हम बैंक कार्ड भी बोलते हैं। ये एक प्लास्टिक कार्ड है जो कि एक कार्ड होल्डर को दी जाते हैं, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए जिसका बैंक अकाउंट होगा उन्हीं के पास क्रेडिट कार्ड और ये डेबिट कार्ड जो है वो अवेलेबल होते हैं, ठीक है। तो यही बोला हुआ है कि डेबिट कार्ड को बैंक कार्ड भी बोला जाता है और ये एक फॉर्म है किसकी, प्लास्टिक कार्ड की, जो कि एक कार्ड होल्डर को दी जाती है सो that कि वो इलेक्ट्रॉनिक एक्सेस यानी कि एक मशीन में उसको डाला जाएगा और वो अपना बैंक या जो है अपने अकाउंट से किसी भी तरह की ट्रांजेक्शन जो है वो कर सकता है या कर सकती है। ओके, ये कार्ड जो है ये एक्सेप्ट किया जाता है। The card where accepted can be use instead of cash when making purchases. ये कार्ड वहाँ वहाँ एक्सेप्ट किया जाएगा, मतलब जहाँ पे भी आप, मतलब जहाँ आपको कैश देना होगा वहाँ पे आप इस कार्ड को दे सकते हो और अपनी परचेजेज जो भी आपने ख़रीदा है उसके लिए पे कर सकते हो। Mostly the debit card is use for ATM, automated teller machine transaction. जो डेबिट कार्ड होते हैं ना, इनका यूज़ कहाँ किया जाता है, एटीएम के लिए, ठीक है। मैंने अभी आपको बताया ना, आप बोलते हो यार हमारे पास एटीएम कार्ड है, वो एटीएम कार्ड नहीं उसको बोला जाता है, उसको डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड बोला जाता है। एटीएम जो है वो एक मशीन है जिसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिक एसेस दे सकते हैं सो that कि हमारा अकाउंट जो है वो एसेस करे और हमारी परचेजेस के थ्रू जो है वो क्या कर सके, पैसा हमें मतलब काट सके या पैसा जो है वो कट कट सके। ओके, तो ये ज़्यादातर जो है वो डेबिट कार्ड जो है वो एटीएम के लिए यूज़ होता है, एटीएम ट्रांजैक्शंस के लिए यूज़ होता है। इस तरह का होता है एटीएम कार्ड आपका। ओके, अब क्या है credit card? What is credit card? तो क्रेडिट कार्ड जो है वो कार्ड, अ, होल्डर को दिया जाता है कि वो अपनी गुड्स एंड सर्विसेज के लिए क्या कर सके, पे कर सके on the based on the holders promise to pay for them. That means कि जैसे आपने कभी किसी के, अ, किसी से कोई सामान ख़रीदा होगा या किसी से कोई चीज़ ली होगी, उसको पे करने के लिए, उस सामान या उस चीज़ को पे करने के लिए आप क्या करोगे, का-, क्रेडिट कार्ड का यूज़ करोगे। जो इशूअर है यानी कि जिसका कार्ड है, creates a revolving account and grants a limit of credit to the consumer from which the user can borrow money for payment to a seller as a cash advance to the user. यानी कि इसके लिए एक लिमिट जो है वो, अ, सेट कर दी जाती है कि इतना, इतना पैसा जो है वो आप क्या कर सकोगे, निकाल सकोगे। जब डिमॉन्स्ट्रेशन हुई, हु-, हुई थी, सॉरी, जब, जब डीमोनेटाइजेशन की गई थी, यानी कि जब पैसा बदला गया था, ठीक है, करेंसी आपकी चेंज कर दी गई थी इंडिया की, करेंसी इन द सेंस जब आपके नोट बदले गए थे, ठीक है, तो तब क्या हुआ था, आपने देखा होगा, अ, आपके ए टी एम्स में कुछ लिमिट कर दी गई थी कि भाई इतनी लिमिट तक आप पैसा जो है वो विड्रॉ कर सकते हो, यानी कि दस हज़ार हो गया, फिर बीस हज़ार हुआ, अब तो मैक्सिमम आप शायद ट्वेंटी थाउजेंड जो है वो, अ, एक टाइम पे निकाल सकते हो। तो यही क्रेडिट कार्ड में क्या है, एक क्रेडिट कार्ड में क्या हुआ, एक लिमिट जो थी वो सेट कर दी जाती है सो that कि जो कंज्यूमर है वो पैसा खरीद सके, पैसा जो है वो पे कर सके उस सेलर को जिससे उसने एडवांस लेना है या उसको देना है। I hope ये भी क्लियर हुआ होगा आपको। अब आ जाता है banking and common man. Banking और कॉमन मैन के बीच में क्या डिफरेंस है। Once you open a bank account you can also withdraw your money as and when it is required. जब आप अपना एक बैंक अकाउंट खोल लोगे ना, तब आप क्या कर सकते हो, अपनी मनी को कभी भी निकाल सकते हो, जब भी मतलब आपको ज़रूरत होगी तब भी आप अपना पैसा जो है वो क्या कर सकते हो, विड्रॉ कर सकते हो। सेविंग, अ, अकाउंट जो है वो एक सिंपलेस्ट फॉर्म है बैंक अकाउंट की, जिसको कोई भी इंडिविजुअल खोल, खोल सकता है अपनी सेविंग्स को इनकरेज करने के लिए। सेविंग अकाउंट में इंटरेस्ट जो है वो डिपॉजिटर को दिया जाता है, लेकिन फिक्स डिपॉजिट में डिपॉजिटर को इंटरेस्ट जो है वो हाई रेट में दिया जाता है as compare to saving accounts के इंटरेस्ट से। यहाँ तक क्लियर हुआ। आगे क्या बोल रहा है, since the deposits with the bank can be withdrawn any time on demand. अब जो भी डिपॉजिट आपने बैंक को जमा करवाया है वो आप किसी भी समय अपनी मर्जी पे, अपनी डिमांड पे निकाल सकते हो, और इसी डिपॉजिट्स को बोला जाता है demand deposits. Demand deposit share the essential features of money. जो डिमांड, अ, डिमांड डिपॉजिट्स है ये आपके मनी के एसेंशियल चीज़ों को क्या करता है, शेयर करता है। ठीक है, क्या बोला हुआ है कि जब मतलब जो पैसा आपने बैंक को जमा करवाया है वो आप किसी भी टाइम अपनी डिमांड पर निकाल सकते हो, उसी को बोला जाता है डिमांड डिपॉजिट्स। डिमांड डिपॉजिट जो है ये मनी की एक एसेंशियल फीचर्स को शेयर करता है। The facility of cheque against demand deposit make it possible to directly settle payments without the use of cash. अब यहाँ पे आपको चेक्स के बारे में भी आपने सुना होगा। तो डिमांड डिपॉजिट जब क्या है, आप मतलब अगर आपके पास अभी पैसा अवेलेबल नहीं है तो आप क्या करोगे, बैंक वाले क्या करेंगे, सॉरी not bank वाले, मतलब किसी को आपने पैसा देना है और आपके पास कैश अवेलेबल नहीं है तो आप उसको क्या करोगे, चेक दे दोगे, ठीक है। इंस्टेड ऑफ कैश आप उसको चेक दे रहे हो और वो चेक का यूज़ करके वो पैसा आपके मतलब बैंक से, आपके बैंक से नहीं किसी भी बैंक से जाके वो निकलवा सकता है, ठीक है। अब आगे क्या बोल रहा है कि जो मोस्ट कॉमन फॉर्म है पेमेंट की instead of cash is a bank instrument called a cheque, ठीक है। मतलब कैश के बदल, मतलब कैश की जगह पे अगर आप कोई भी पेमेंट अगर करनी होगी तो वो एक बैंक इंस्ट्रूमेंट है जिसको बोला जाता है चेक, उसके थ्रू कर सकते हो। वही चीज़ मैंने आपको अभी ऊपर समझाई। चेक एक पेपर की फॉर्म में होता है जो कि क्या करता है, बैंक को इंस्ट्रक्ट करता है कि भाई ये मेरा बैंक अकाउंट है, मैंने इस बंदे को इतने पैसे पे किए हैं, आप क्या करो मेरी आ, मतलब मैं वहाँ पे तो मतलब वो प्रेजेंट नहीं होगा लेकिन उसके सिग्नेचर जो है वो ये प्रूफ दे देंगे कि भाई हाँ उस बंदे का अकाउंट है, उस बंदे का ये सिग्नेचर है, अब हम उसके अकाउंट से इस इंसान को पैसा पे कर सकते हैं, ठीक है। चेक एक ऐसा पेपर इंस्ट्रक्टिंग है जो कि बैंक को बताता है कि किस पर्सन का ये बैंक अकाउंट है और कितना अमाउंट जो है उस पर्सन के नाम से जो है वो दूसरे बंदे को दिया जाएगा जिसके नाम पे चेक इशू होगा, ओके। और जो मेकर होता है, जो मतलब चेक को बनाएगा, उसको बोला जाता है drawer and the person directed to pay is the drawee, ठीक है। अब क्या है, जिसने वो चेक बनाया है, that means कि जिसने अपने साइन करके वो चेक दिया है उसको बोला जाता है ड्रॉवर, और जो पर्सन पैसा निकालेगा उसको बोला जाता है drawee, okay. The person named in the instrument to whom or to whose order the money is by the instrument directed to be paid is called the payee. Then उसके बाद क्या बोल रहा है, जो पर्सन क्या है जिसके नाम पे वो पैसा होगा उसको क्या बोला जाता है, payee. The facility of cheque against demand deposit make it directly possible to settle payment without the use of cash. Cheque का यूज़ जो है वो डिमांड डिपॉजिट्स के अगेंस्ट किया जाता है। जब उस बंदे के पास पैसा नहीं होगा तो वो पैसा अवेलेबल नहीं है तो वो चेक का यूज़ कर सकता है और उस बंदे को पे कर सकता है जो भी उससे डिमांड कर रहा है। I hope यहाँ तक क्लियर हो गया होगा आपको। फिर आगे जो है वो फॉर्मेट बताया हुआ है कि चेक का फॉर्मेट क्या होता है, ठीक है, ये आप देख लीजिएगा। यहाँ पे पूरे इसके सिक्स स्टेप्स बताए हुए हैं कि चेक कैसा होता है, ये आपको दिख भी रहा होगा नीचे और मैक्सिमम बच्चों ने देखा भी होगा। ये पॉइंट्स बताए हुए हैं कहाँ पे आईएफएससी कोड जो है वो प्रिंटेड होता है चेक के। आईएफएससी कोड पता होगा कि बैंक का एक आईएफएससी कोड होता है, तो ब्रांच एड्रेस का आईएफ मतलब ब्रांच एड्रेस, ब्रांच कहाँ है, कौन सा बैंक है, ठीक है, उसका एड्रेस और उसके साथ आईएफएससी कोड जो है वो भी लिखा होता है चेक के टॉप पे। सेकंड पॉइंट जो है उसमें ये बताया हुआ है कि डेट मंथ ईयर जो है उसके बॉक्सेस बताए हुए हैं, ये देखिए सेकंड स्टेप आपका, ठीक है। फिर थर्ड बताया हुआ है आपको कि printers name with C T S two thousand ten in left side, ये लेफ्ट साइड पे प्रिंटर्स का नेम जो है जिसने प्रिंट किया होगा उसका नाम दिया होता है। Then उसके बाद जो है फोर्थ पॉइंट जो है वो बताया हुआ है A pantograph pantograph which shows which shows white copy while taking photocopy of the cheque below the account number. यहाँ पे जो है ना, आपको मैं बता देती हूँ, यहाँ पे जो है अकाउंट नंबर लिखा जाता है बिल्कुल शॉर्ट फॉर्म में, सिक्सटीन डिजिट्स नहीं होते हैं। जैसे मैं एग्जांपल दे दूँ आपको, जैसे बी, मैं, मैं ये एग्जांपल दे रही हूँ, बी डी डी आगे अकाउंट नंबर लास्ट के हो गए या कुछ भी हो सकता है, ठीक है, कुछ भी हो सकता है अकाउंट नंबर, तो वो यहाँ पे दिया होता है। नेक्स्ट आपका आ जाता है point new rupee symbol instead of bilingual format. पहले जो था वो बाईलैंग्वेल फॉर्मेट जो था वो यूज़ किया जाता था, लेकिन अब जो है न्यू रुपी जो सिंबल है वो यूज़ किया जा रहा है। बाईलैंग्वेल यानी कि दो लैंग्वेज जो था उसका फॉर्मेट यूज़ किया जाता था, लेकिन अब न्यू सिंबल जो है रुपी का वो यूज़ किया जाता है। लास्ट में आ जाता है आपका यहाँ पे प्लीज़ साइन अबव, यहाँ पे साइन करना होता है आपको, ठीक है, जो कि आपके राइट चेक के राइट साइड के बॉटम पे होता है। ये इस तरह का फॉर्मेट होता है, मैक्सिमम बच्चों ने देखा भी होगा, तो अगर इससे कोई रिलेटेड आपको डाउट होगा तो आप मुझे पूछ सकते हो। नेक्स्ट आपको पूछा हुआ है, यहाँ पे बताया हुआ है जो डिमांड ड्राफ्ट है ना वो एक प्रीपेड नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है। नेगोशिएबल यानी कि बातचीत करके जो है वो किया जाता है, वेयर जहाँ पे क्या है drawee bank undertakes to make payment in full when the instrument is presented by the payee for payment. जहाँ पे जो ड्रॉई है यानी कि जिसने पैसा निकलवाना है वो क्या करेगा, जिसने पैसा जिसने पैसा पाया और जिसने पैसा निकलवाया, ठीक है, वो क्या करेगा, उस इंस्ट्रूमेंट का यूज़ करेगा, किसका, डिमांड ड्राफ्ट का या फिर चेक का। The demand draft is made payable on a specified branch of a bank at a specified centre. This is also called a remotely created cheque. जो डिमांड ड्राफ्ट है ये उसी स्पेसिफाइड ब्रांच में, यानी कि जिस स्पेसिफाइड ब्रांच का डिमांड ड्राफ्ट होगा उसी स्पेसिफाइड ब्रांच में वो पेएबल होगा, ठीक है, उसी स्पेसिफाइड सेंटर, उसी बैंक की स्पेसिफाइड सेंटर में। यानी कि अगर वो मैं एग्जांपल लूँगी, सलानी का जवाहर नगर में बैंक है, वहाँ का वो डिमांड ड्राफ्ट है, तो वो वहीं पे जाके क्या होगा, पेएबल होगा, ठीक है, आप उसको और कहीं जाके नहीं कर सकते। और इसी को क्या बोला जाता है, remotely created cheque. I hope यहाँ पे यहाँ तक आपको क्लियर हुआ होगा। आगे आ जाती हैं आपकी बैंक्स की टाइप्स, तो ये हम जो है वो आपके नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे, बिकॉज वीडियो जो है वो बहुत ज़्यादा लंबी हो गई है। तो स्टूडेंट्स अगर आपको कोई डाउट है या किसी को कुछ नहीं समझ आया है या किसी को कुछ पूछना है या किसी भी तरह का कोई क्वेश्चन है तो वो मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकता है, वहाँ पे मैं आपके कमेंट्स देख के आपके डाउट्स को क्लियर करूँगी। और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज के लिए इतना ही। Thank you and have a wonderful day ahead.